हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही सिंपल तरीके से हरे मसाले में बनाई जाने वाली कलेजी, जो बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनके तैयार होंगी। तो इस रेसिपी को आखिर तक ज़रूर देखें, बहुत ही आसान है बनाना। तो हम कलेजी के स्क्वायर शेप में छोटे छोटे पीसेस करेंगे मीडियम साइज़ में, और उसके ऊपर की स्किन निकालना है और लहसुन को क्रश करके और विनेगर एक टेबलस्पून के करीब विनेगर डाले, लहसुन को क्रश करके डाले तीन से चार, और पानी डालकर धोकर अच्छे से साफ करना है। कलेजी की पूरी तरीके से स्मेल निकल जाती है। तो एक मसाला तैयार करेंगे जिसमें एक टेबलस्पून ज़ीरा, छः से सात हरी मिर्च, एक कप के करीब धनिया लेना है, एक कप के करीब पुदीना लेंगे। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और डेढ़ बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है। अभी इन सारी चीज़ों का अच्छा सा पेस्ट बना ले, एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। मिर्चों को यहाँ पर कट करके डालें। तो यहाँ पर हरी मिर्चों आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर ले। उसके बाद कुछ मसाले लेना है जिसके अंदर एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून हल्दी, और यहाँ पर मैंने शान का चिकन मसाला पाउडर लिया है, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है कलेजी में। शान का या कोई भी ब्रांड का आप चिकन मसाला पाउडर ले सकते हैं। कढ़ाई में तीन टेबलस्पून के करीब तेल डालें। उसके बाद मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज़ों को कट करके लिया है। प्याज़ों को हल्का सा फ्राई करना है एक मिनट के लिए। उसके बाद कलेजी डालेंगे। आप देख सकते हैं विनेगर के पानी में मैंने ना दस मिनट तक डाल के रखा था, जिसकी वजह से उसकी स्मेल और उसका जो कलर सब चेंज हो गया है, बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है। तो आप भी इस तरीके से पाँच से दस मिनट के लिए विनेगर के पानी में डाल कर रखें। उसके बाद जो हमने हरा मसाला तैयार करके रखा था वो भी डालेंगे, और जितने हमने ड्राई मसाले निकाल कर रखे थे वो भी डालना है। अभी इन सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पर चार से पाँच मिनट के लिए कलेजी को अच्छे से भूनना है। कि जितना आप अच्छे से भूनते जाओगे ना, कलेजी का फ्लेवर उतना ही एनहांस होता जाएगा। तो मैंने मिक्सी के बर्तन में जो थोड़ा मसाला बचा था उसमें भी चार से पाँच टेबल स्पून के करीब पानी ऐड करके उसे कढ़ाई में डाला है। देखिए इस तरीके से अच्छे से भून लेना है। जब अच्छे से भून जाए चार से पाँच मिनट के बाद, उसके बाद आधा गिलास के करीब पानी डाला है। जितना आपको सफिशिएंट लगे कि कलेजी पकने के लिए जितना पानी लगेगा उतना पानी डाले, आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा, और मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर कलेजी को पकने देना है। दस मिनट के बाद देखिए कलेजी बहुत अच्छे से पक चुकी है, क्योंकि हमने ऊपर का स्किन निकाला था ना, तो ज़्यादा वक्त नहीं लगता है कलेजी पकने के लिए। उसके बाद देखिए जैसा ऑयल ही सेपरेट हो जाता है, मसाला अच्छे से पक जाए। कलेजी को आप इस वक्त चेक कर लीजिएगा कि कलेजी पकी है या नहीं। उसके बाद और थोड़ा सा फ्लेवर एनहांस करने के लिए यहाँ पर मैंने नींबू का रस का इस्तेमाल किया है। आधे नींबू का रस ऐड करना है। इसे लास्ट में डालने से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है कलेजी में, तो ज़रूर ऐड करें। उसके बाद यहाँ पर नमक भी डालना है आपने, तो नमक हमने नहीं डाला था। कलेजी में हमेशा आखिर में नमक डलता है ताकि कलेजी ये ना हार्ड ना बने, सॉफ्ट बने, इसलिए अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालें और एकदम गर्मा गर्म सर्व करें। ये hare masale wali Kaleji बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, लेकिन बहुत ही मज़े की लगती है, तो ज़रूर ट्राई करें। और ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी ज़रूर करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक आप अपना ख्याल रखना।